manish sisodia और satyendra jain की गिरफ्तारी के खिलाफ aam admi party ने लगभग एक महीने जनजागरण अभियान चलाया। इसके तहत डोर टू डोर कैंपेन चलाया गया। एक महीने में करीबन 10 लाख चिट्ठियां दोनों के समर्थन में जोड़ी गईं, जिसे अब पीएम तक पहुंचाई जाएगी। इस पूरे मुद्दे पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ कैबिनेट मंत्री और दिल्ली के राष्ट्र संयोजक Gopal rai हमारे साथ मौजूद हैं मौजूद हैं। सर, ये जो चिट्ठियां आपने जमा की हैं, इसकी मूल बात क्या है? क्या आप ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि दोनों गिरफ्तारियां गलत हुई हैं, या आप ये चाह रहे हैं कि लोग तक ये बात पहुंचे कि ईडी सीबीआई को जबरन सिर्फ आप ही के पीछे लगाया ताकि आपकी सरकार काम न करे?
देखिए, जब सत्येंद्र जैन जी की गिरफ्तारी हुई, उसके बाद manish sisodia जी की गिरफ्तारी हुई। गिरफ्तारी के बाद लोगों के मन में अलग अलग तरह के प्रश्न पैदा हुए, सबके मन में प्रश्न पैदा हुए। लेकिन दिल्ली के लोग इस पर क्या सोचते हैं, उनकी क्या राय है? क्योंकि दिल्ली के लोगों ने हमारी सरकार बनाई है, हम दिल्ली के नुमाइंदे हैं। उसको लेकर के दिल्ली के अंदर पिछले तेरह मार्च से aam aadmi party ने डोर टू डोर कैंपेन मोहल्ला सभा के माध्यम से हमने माननीय प्रधानमंत्री जी के नाम चिट्ठी पर हस्ताक्षर अभियान शुरू किया था। हम घर घर गए, मोहल्लाओं में जाकर के लोगों को इकट्ठा किए, इस पे चर्चा की, चिट्ठियां दी गई सबको, और जो जो इस पे सहमत हुए वो उन्होंने इस पर अपने हस्ताक्षर किए, नाम नंबर पता के साथ, और उन्होंने ये चिट्ठियां सौंपी है। हमने दस लाख चिट्ठियां का लक्ष्य रखा था। आज तेरह मार्च के बाद आज दस अप्रैल है, लगभग एक महीना हो गया। एक महीने में हमने दस लाख लोगों का समर्थन इस चिट्ठी के माध्यम से हासिल किया है। इन चिट्ठियों के माध्यम से दिल्ली के लोग तीन मुख्य तौर पर बातें प्रधानमंत्री जी के सामने रखना चाह रहे हैं। पहली बात तो ये कि वो कह रहे हैं कि जो गिरफ्तारी हुई है उससे वो दुखी हैं और मन में एक आक्रोश है कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है। आक्रोश इसलिए है कि उनको लगता है कि भाई दिल्ली में लंबे समय बाद मतलब एक सरकार आई जिसके शिक्षा के क्षेत्र में बदलाव किया, स्वास्थ्य के क्षेत्र में बदलाव किया, लेकिन उन्हीं मंत्रियों को गिरफ्तार कर लिया गया। क्यों किया गया? प्रधानमंत्री जी कहते हैं कि भ्रष्टाचार की वजह से किया। उनके मन में इसको लेकर के विश्वास नहीं है, उनके मन में शंका है, सवाल है कि अगर भ्रष्टाचार के खिलाफ अभियान चल रहा होता तो निष्पक्ष होता। अडानी जी के ऊपर प्रश्न उठ रहे हैं, आरोप लग रहे हैं, लेकिन उसकी जांच नहीं हो रही है और manish sisodia गिरफ्तार करके जेल में डाले जाते हैं। आज तक सारी एजेंसियों ने जांच कर ली, कोई सबूत नहीं मिला। तीसरी बात जो वो लोग अपील कर रहे हैं दिल्ली के लोग इस चिट्ठी के माध्यम से कि प्रधानमंत्री जी आपको दिल्ली के देश के लोगों ने चुन के बैठाया है, आप बड़े काम करो, और दिल्ली सरकार भी चुनी हुई सरकार है, उसे अपना काम करने दो, क्योंकि अगर काम नहीं होगा तो हमारा नुकसान होगा। ये भावनाएं इस चिट्ठी के माध्यम से दिल्ली के 10 लाख लोगों ने अभिव्यक्त की है। जो चिट्ठियां आज हमने मीडिया के सामने रखी हैं, क्योंकि इस चिट्ठी में उन्होंने अपना नाम, नंबर, पता सारा दिया है, तो उनका एक ये अपील थी कि इसको सार्वजनिक ना किया जाए। तो ये चिट्ठियां तो हम नहीं भेजेंगे, लेकिन इसकी जो मूल भावना है वो हम प्रधानमंत्री जी के सामने रखना चाहते हैं कि आप इस पर जरूर एक बार पुनर्विचार करें, क्योंकि जनता तो राजा के दरबार में अपनी गुहार लगा सकती है, दिल्ली के लोगों की ये गुहार है।
सर, 2024 के चुनाव के मद्देनजर आपने कई सारे अभियान छेड़ रखे हैं। आपने एक सवाल ये पूछा है कि पीएम को पढ़ा लिखा होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, एक तो ये सवाल है। दूसरा सवाल आप सीधा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर उठा रहे हैं कि डिग्री को लेकर जो सवाल उठ रहा है, उसी डिग्री अभियान में आपने एक नया अभियान शुरू कर दिया है कि सारे जो aam admi party के नेता हैं अपनी डिग्रियां दिखा रहे हैं। लेकिन दूसरी पार्टियों की अगर बात करें, खासतौर पर शरद पवार का जो बयान सामने आया कि ये किसी एक राजनीतिक पार्टी का अपना अलग मुद्दा हो सकता है, सबका मुद्दा नहीं है, तो क्या आपको लग रहा है कि इस पूरे डिग्री मामले में आप अलग थलग पड़ गए हैं? aam admi party सिर्फ aam admi party ही डिग्री का मुद्दा उठा रही है, बाकी पार्टियों ने हाथ खींच दिए?
नहीं, बात पार्टियों का है ही नहीं। देखिए, पार्टियां एक कॉमन मुद्दों पर जिस तरह से देश के अंदर लोकतंत्र पे हमले हो रहे हैं, जिस तरह से संसदीय प्रणाली पे हमले हो रहे हैं, जिस तरह से विपक्ष पे हमले टारगेटेड तरीके से हो रहे हैं, जिस तरह से न्यायपालिका की पर दबाव बनाया जा रहा है, इलेक्शन कमीशन को जिस तरह से अपने पक्ष में करने की कोशिश हो रही है, जिस तरह से देश के जो लोगों की रोज बेरोजगारी, महंगाई का सवाल है, उसे जो है पीछे छोड़ दिया गया है, इन सारे मुद्दों पर सारे लोग मिलकर अपनी आवाज उठा रहे हैं। लेकिन जहां तक डिग्री का प्रश्न है, डिग्री का प्रश्न पार्टी का नहीं है, प्रधानमंत्री का है कि भाई उनकी डिग्री जो है उस पर जो शंका और जो सवाल उठ रहे हैं वो प्रधानमंत्री की डिग्री पे उठ रहे हैं। और वो बात अगर या तो वो डिग्री फर्जी है या असली है, दो ही चीज हो सकती है। वो चीजें जिस दिन वो सामने कर दें खत्म हो जाएगी, लेकिन सबके साथ मिलकर के जो अभियान है वो जारी रहेगा।
दिल्ली के उपराज्यपाल ने भी सवाल खड़े कर दिए, आपके राष्ट्रीय संयोजक Arvind Kejriwal की पढ़ाई लिखाई पर सवाल किए, साथ ही साथ उन्होंने यहाँ तक ये कह दिया कि डिग्री तो सिर्फ एक रसीद है, पढ़ाई लिखाई की रसीद है और उसके उससे ज़्यादा कुछ नहीं है। कैसे देखते हैं?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के नेता जब से ये प्रश्न उठा है कई तरह के कई बयान दे रहे हैं। भाजपा के नेताओं ने कहा डिग्री दिखाओ, अब डिग्री दिखा दी, aam admi party के नेताओं पे कहा था तो अब उससे उनको परेशानी है। भाजपा के नेता हमारे लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब हैं, उन्होंने जिस तरह से कल बयान दिया उससे ऐसा लगता है कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ है। जिस तरह से डिफेंड करने की कोशिश हो रही है, अगर उनके बयान को आप देखो तो वो कह रहे हैं कि देखो जी आईआईटी वाला भी अशिक्षित हो सकता है, तो इसका दूसरा मायने भी निकलता है कि मतलब उधर डिग्री नहीं है फिर भी शिक्षित है। तो भारतीय जनता पार्टी के नेता जिस तरह से बयानबाजी कर रहे हैं वो कहीं ना कहीं लोगों के मन में और शंका को ही बढ़ा रहा है। मुझे लगता है उसका बहुत सामान्य तरीका है, अरे डिग्री है तो दिखा दो, नहीं है तो बता दो।
ठीक है सर, धन्यवाद बातचीत के लिए। तो Gopal rai सीधे तौर पर यह कह रहे हैं कि डिग्री विवाद नहीं है, अगर डिग्री पूछी जा रही है और कोई सम्मानित पद पर बैठा हुआ है तो उसको डिग्री दिखाने में कोई हर्ज नहीं होना चाहिए। साथ ही साथ मनीष सिसौदिया और सत्येंद्र जैन की गिरफ्तारी के खिलाफ जो aam aadmi party मुहिम चला रही थी उस मुहिम को आगे भी बढ़ाया जाएगा और जो, जो दस लाख चिट्ठियां जमा की गई हैं उसका मूल जो है वो प्रधानमंत्री तक भी पहुंचाया जाएगा। कैमरामैन अजीत चाकू के साथ दीपक सिंह रावत, ABP news, Delhi.